आउट ऑफ डेट की कगार पर चल रहा खापरखेड़ा बिजली घर के तीन नंबर और चार नंबर की यूनिट का सालाना मेंटेनेंस का कार्य नहीं किए जाने से उसमें विभिन्न प्रकार की तांत्रिक समस्या आ रही है।
हाल ही के कुछ दिनों से बिजली घर के कोल मिल से बॉयलर तक जाने वाली पाइपलाइन फट गई। बता दें कि कोल मिल से कोयले के बारीक टुकड़े और कोयले की काली राख इस पाइपलाइन से बॉयलर में जलने के लिए जाती है। लीकेज हुए जगहों से बड़ी मात्रा में कोयले की राख उड़कर परिसर में गिर रही है, जबकि बिजली घर के अधिकारियों का कहना है कि परिसर में दिखाई देने वाली राख बिजली घर की नहीं है। बता दें कि रात्रि के समय इसका प्रमाण अधिक बढ़ रहा है। अब यही पाइपलाइन का निरंतर फटना शुरू हो गया है। सालाना मेंटेनेंस के दरमियान ही इस लीकेज पाइपलाइन को परफेक्ट ठीक किया जा सकता है। फिलहाल इन लीकेजों को टेम्पररी ठीक किया जाता है, लेकिन कुछ ही दिन में वह फिर से वहीं से फट जाता है। अब तो कई जगहों से यह पाइपलाइन फट जाने से हैवी कोल पाउडर लीकेज की बड़ी समस्या निर्माण हो गई है। ठेकेदारों का अधिकांश पेमेंट बिजली घर ने होल्ड कर रखा है। इस वजह से अधिकांश ठेका कर्मचारियों को पूरा वेतन नहीं मिलने से वे दुखी हैं। बिजली घर की बात कही तो मटेरियल का अभाव और बिजली घर के पास बजट नहीं होने से थूक पॉलिश से ही बिजली घर चल रहा है। एनुअल मेंटेनेंस कॉन्ट्रैक्ट वाले कंपनियों को वर्क ऑर्डर भी अलॉट नहीं किए हैं। तीन और चार नंबर का बॉटम ऐश निरंतर चौकअप हो रहा है। बिजली घरों से निकली कोयले की राख आसपास की नदियों जलाशय को जहरीला बना रही है। इस प्रदूषण से लोग बीमारियों के शिकार हो रहे। चिमनियों से कोयले की जली सफेद राख हवा में जहर फैला रहा है, पर इन समस्या को नजरअंदाज किया जा रहा है। कुछ इसी तरह पाइप लीकेज से अब ये नई समस्या उत्पन्न हो गई। इस पाइप लीकेज की वजह से बिजली घर के कंपाउंड से लगे आसपास के गांव में कोयले की काली राख हवा में मिलकर हवा को जहरीला कर रही है। लोगों के घरों में, छत पर, गाड़ियों पर, आने जाने वाले रास्तों पर, झाड़ों पर, पौधों पर काली राख ही राख दिख रही है। लोगों की सुने तो पावर प्लांट लगने से गांव में बिजली तो मिली, लेकिन प्लांट से निकल रही राख ने सांसें छीन ली है। राख ने बिजली घरों के इर्द गिर्द बसे इलाकों में लोगों का जीवन नारकीय बना दिया है। यहाँ के पानी में फ्लोराइड है, जो सीधे शरीर की हड्डियों पर वार करता है। बिजली घरों से फैल रहे प्रदूषण को लेकर एन जी टी की याचिकाकर्ता के अनुसार फ्लोराइड से एक बार हड्डी बेकार हो जाए तो इसका कोई इलाज नहीं। समस्या यह है कि पीने का साफ पानी उपलब्ध ही नहीं। इलाके में बढ़ता प्रदूषण लोगों को गंभीर रूप से बीमार कर रहा है। एक ताजा अध्ययन के मुताबिक इन इलाके में हवा, पानी, मिट्टी ही नहीं, यह रहने वालों के खून के नमूनों में भी पारा पाया गया है। यह इंसान के दिमागी संतुलन को बिगाड़ता है और चिकित्सीय दृष्टि से आत्महत्या का मुख्य कारण है। इलाके में मानसिक रूप से बीमार लोगों की संख्या अच्छी खासी है। इस इलाके में सफेद दाग के बहुत से मामले सामने आए हैं। सफेद दाग पारे की विषाक्तता का मुख्य लक्षण है। यहाँ कोयले और राख की गर्द इतनी ज्यादा है कि सुबह गला खंगार थूको तो सब काला निकलता है। किसी भी घर में पूछ लीजिए, महीने में सबसे ज्यादा खर्च दवा और डॉक्टर का है।
किसी बाहरी को यहाँ राख के तालाब और नदी किनारे लगे बिजली घर के अनोखे दृश्य देखकर अच्छा लग सकता है, लेकिन यहाँ रहने वालों की जिंदगी मुश्किल है।